vigypaurushmotionpictures के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग अपने इस Company के मिशन और विजन की चर्चा करेंगे। हम लोग क्या करना चाहते हैं, क्यों यह यूट्यूब चैनल बनाया गया, इसके विषय में हम लोग चर्चा करना चाहते हैं। तो आगे आपने देखा होगा कि एक एपिसोड बना हुआ है farming of city and metro city, मतलब शहर नगर की खेती। तो गांव की खेती के विषय में तो आप लोग जानते ही हैं, लेकिन इस Company का उद्देश्य है कि आप शहर की खेती करना सीखें, गांव की खेती को छोड़कर शहर की खेती करना सीखें। और शहर की खेती में एक समस्या यह है कि, कि शहर में ज़मीन नहीं होती, वहाँ की ज़मीन बाजार होती है। तो आपको बाजार में कैसे टिके रहना है, बाजार में टिके रहने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए, वो चीज़ें आपको इसमें बताई जाएंगी। इसीलिए इसका पहला अध्याय है सेल्समैन क्यों बने और कैसे बने। ये बाजार में आपको टिके रहने की योग्यता बता रहा। उसके बाद Company का उद्देश्य ये है कि लोग महानगर की खेती करना सीखें और महानगर की खेती की ज़मीन होती है स्टोरी या कहानी। तो जब तक लोग स्टोरी या कहानी के विषय में नहीं जानेंगे तो वे एक्टर कैसे बन पाएंगे, डायरेक्टर कैसे बन पाएंगे, प्रोड्यूसर कैसे बन पाएंगे, कैमरामैन कैसे बन पाएंगे। और भी उसमें तमाम फंक्शन होते हैं, गीतकार, संगीतकार, गायक, वादक, नर्तक। अर्थात अगर हम महानगर की खेती करना शुरू कर दें तो ये खेती ज़मीन पे नहीं होती है, हवा में होती है। लेकिन कैसे होती है यही जानना महत्वपूर्ण है। और महानगर की खेती करने वाला मजदूर, जिसे एक्टर कहा जाता है, वो भी करोड़ों में खेलता है।
तो आज हम उसी की चर्चा करने वाले। तो सबसे पहले Company के सामने यह समस्या थी और आज भी वर्तमान में है। वह यह है कि अगर मैं प्रोफेशनल कलाकारों को लेकर फिल्म बनाता हूँ तो फिल्म का बजट बढ़ जाता है, जो अपनी सामर्थ्य से भी ज़्यादा हो जाता है, एक दो गुना नहीं, दस गुना नहीं, सौ गुना से भी ज़्यादा चला जाता है। और इसके बावजूद भी यह गारंटी नहीं है कि फिल्म हिट ही हो जाए। और यदि फिल्म पिट गई तो फिल्म के बजट को लेकर जो लोन वगैरह होगा वो कैसे किया जाएगा, कैसे दिया जाएगा। और यही समस्या नहीं है, समस्या यह भी है कि यदि मैं नए कलाकारों को लेकर फिल्म बनाता हूँ तो भी फिल्म पिट जाती है। गारंटी किसी में नहीं है। तो बुद्धिमान लोग एक एक कदम फूंक फूंक के उठाते। तो हमने बीच का रास्ता निकाला। बीच का रास्ता क्या है कि हम लोग नए नए कलाकारों का चयन करेंगे और उनको प्रशिक्षण देकर प्रोफेशनल बनाएंगे, उसके बाद फिल्म बनाएंगे। Company ने जब कलाकारों के चयन की बात आई तो अध्ययन किया तो पाया कि नर्तक सर्वश्रेष्ठ कलाकार हो सकते हैं, नर्तक सर्वश्रेष्ठ एक्टर हो सकते हैं, बस थोड़ा सा उनको फिनिशिंग टच देने की ज़रूरत है। और लेखक और कवि को सर्वश्रेष्ठ संवाद ज्ञान होता है, उनसे कहानियाँ लिखवाने में अगर थोड़ा सा फिनिशिंग टच दे दिया जाए, उन्हें बता दिया जाए कैसे लिखनी है आपको कहानी, तो वे बहुत अच्छी कहानियाँ लिख सकते हैं। और Company ने अध्ययन में यह भी पाया कि व्यवसायी लोग सबसे बढ़िया अदायगी करते हैं। व्यवसायी माने दुकानदार, आप किसी भी दुकान पे चले जाइए, अगर बढ़िया बिजनेसमैन होगा तो आपको बिना सामान लिए वहाँ से उठने नहीं देगा। अर्थात वो ऐसी अदायगी करेगा कि आपको सामान लेना ही पड़ जाएगा। तो Company ने ये निश्चय किया कि क्यों ना हम ऐसे कलाकार की तलाश करें जिनमें तीनों का मिश्रण हो। एक तो नए कलाकार हों, दूसरे उनमें तीनों का मिश्रण हो। और यदि मिश्रण नहीं है तो तीनों मिश्रण डाला जाए उनके अंदर, तब वो टॉप के सुपरस्टार बन सकते हैं, कलाकार बन सकते हैं। इसीलिए हम लोगों को पहले व्यवसायी बनने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, सेल्समैन बनने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, क्योंकि व्यवसायी अपनी भी कीमत जानता है और सामान की भी कीमत जानता है। बाकी लोग न तो अपनी कीमत जानते हैं और न ही सामान की कीमत जानते हैं। और जो अपनी कीमत जानता है वह सामानों की कीमत की सौदेबाजी अच्छे ढंग से करता है, जबकि जो यह सब नहीं जानता है वह सामानों की कीमत की सौदेबाजी करना ही नहीं जानता है। और सौदेबाजी न आ जा आने के कारण लोग सौदेबाजों के हाथ की कठपुतली बन जाते हैं। तो यदि नए प्रोफेशनल बनाकर हम फिल्म बनाएंगे तो इससे अगर दो चार फिल्में फ्लॉप भी हो जाएंगी फिर भी बजट का इशू नहीं रहेगा। और दो चार फिल्में बनने के बाद तो अपने आप मार्केट बन जाएगी और फिल्में हिट होना शुरू हो जाएंगी। तो Company ने यह भी अध्ययन में पाया कि फिल्म हिट होने के लिए मात्र तीन चीज़ों की भूमिका होती है। मात्र तीन चीज़। वो कौन कौन है? एक तो है संवाद ज्ञान, डायलॉग का नॉलेज, दूसरा है संवाद अदायगी, डायलॉग डिलीवरी, और तीसरा है एक्टिंग, कलाकारी, अदाकारी। बस सारी फिल्म इसी के इर्द गिर्द घूमती रहती है। हालांकि बैक एंड में फ्रंट एंड से ज़्यादा कार्य होते हैं, लेकिन जो लोगों को दिखाई देता है वही ती, यही तीन चीज़ दिखाई देता है। एक तो संवाद ज्ञान, कि राइटर के पास संवाद को प्रेजेंट करने की, प्रस्तुत करने की कला कैसी है, और दूसरा संवाद अदायगी, अर्थात एक्टर उस संवाद को प्रस्तुत कैसे करता है, और तीसरा अदाकारी, अर्थात डायरेक्टर अपने एक्टर से किस तरह से अदाकारी कराता है। इसीलिए नए कलाकारों को प्रोफेशनल बनाने में इन्हीं तीनों पर विशेष ध्यान देना है। जब लोग सेल्समैन बनेंगे तो वे लोगों से संवाद करेंगे, इससे उनके संवाद अदायगी में निखार आएगा। यदि आपके मन में भी फिल्म में काम करने की तमन्नाएं कुलांचे भर रही हों तो यह चैनल आपके लिए भगवत गीता का कार्य करेगी और यह आपको एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर आदि बनने में सहायता प्रदान करेगी। इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके रखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। तो जब हम फिल्म बनाना शुरू करते हैं तो शुरुआत होती है प्रोड्यूसर से। वह किसी लेखक को पकड़ता है, स्टोरी तैयार कराता है, उसकी स्क्रिप्ट तैयार कराता है, डायरेक्टर और कैमरामैन की सहायता से उसका पटदर्श लिखा जाता है, जिसे स्टोरी बोर्ड कहते हैं। इस तरह से कार्य आगे बढ़ता है। तो मैंने आपको यह बताने की कोशिश की है कि फ़िल्म की शुरुआत होती है प्रोड्यूसर से, लेकिन काम शुरू होता है राइटर से। कहानी ही फ़िल्म की सब कुछ है, उसी के अनुसार पोशाक तैयार की जाती है, प्रॉपर्टियाँ इकट्ठा की जाती हैं, लोकेशन हंट किया जाता है और बजट भी वही निर्धारण करता है कहानीकार। तो Company ने अध्ययन में ये पाया कि एक्टिंग जन्मजात होती है, ये किसी पे थोपी नहीं जाती। जो कुछ कमी रहती है उसे मेकअप द्वारा पूरा कर लिया जाता है, जबकि संवाद ज्ञान और संवाद अदायगी, dialogue knowledge and dialogue delivery, न तो जन्मजात होती है और न ही मेकअप द्वारा पूरा की जाती। और हर एक्टर में यही दो चीज़ें दिखनी आवश्यक है और यह काम सेल्समैन बनकर आसानी से सीखा जा सकता है। दूसरी बात यह कि फिल्म का हीरो या हीरोइन या विलेन या सहायक किसी व्यक्ति को ही बनाया जाता है, किसी जानवर को नहीं बनाया जाता। और यह सिर्फ प्रदर्शन पर निर्भर करता है। जितना बढ़िया आप प्रदर्शन करते हैं, आने वाली फिल्मों में उतना बढ़िया आपको रोल दिया जाता है। यदि आपका अच्छा प्रदर्शन होगा तो आपको फिल्मों में काम दिया जा सकता है। इस Company का उद्देश्य मात्र आपको एक्टर बनाना नहीं है। एक्टर या कलाकार तो मात्र फिल्मों में मजदूर हुआ करते हैं। इस Company का उद्देश्य लोगों को प्रोड्यूसर, डायरेक्टर बनाना है और उससे भी आगे बढ़कर फाइनेंसर अर्थात वित्त पोषक या निवेशक बनाना है और सबसे आगे बढ़कर पूंजीपति बनाना है, ताकि संविधान की संकल्पना को साकार किया जा सके। तो संविधान की संकल्पना क्या है? लोकतांत्रिक पूंजीवाद।
लोकतंत्र की स्थापना हो चुकी है, लोकतांत्रिक पूंजीवाद की स्थापना अभी होना बाकी है। इतना ही नहीं, इस Company का उद्देश्य है आपको गांव की खेती से निकालकर शहर की खेती करना सिखाना और शहर की खेती से के साथ-साथ महानगर की खेती करना सिखाना है। अगर इसके विषय में आप जानना चाहते हैं तो farming of city and metro city वाला एपिसोड मेरा देखें। इतना ही नहीं, लोगों को गीतकार, संगीतकार, गायक, वादक, नर्तक, एडिटर, अरेंजर, कैमरामैन, अर्थात फिल्म बनाने के लिए एक लंबी चौड़ी फेहरिस्त है एम्प्लाइयों की या काम करने वालों की। एक फिल्म बनाने के लिए ही कम से कम डेढ़ सौ, दो सौ लोगों की टीम हुआ करती है। तो डेढ़ सौ, कम से कम डेढ़ सौ, दो सौ लोगों को रोजगार देना भी इस Company का उद्देश्य है। यदि मेरा यह विचार आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए और बेल की घंटी दबाना ना भूलें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो से आपको अवगत कराया जा सके। धन्यवाद।